दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले नालंदा जिले के इसलामपुर्थाना चत्र अंतरगत पत्ति विघागाओं में सोमबार की रात्री स्राद कार्जक्रम के भोज में बदमासों ने गोलीवारी कर दसत फैला दी वहीं इस घटना में एक ही गोली लगने से दमपत्ती समेत तीन लोग जख्मी हो गए बताया जाता है कि स्राद कार्जक्रम में खाना परोशने के विवाद में यह घटना हुई है जख्मी महेश यादव एबं उनकी पत्मी चमेली देवी और मंटु कुमार को इलाज के लिए अस्पताल लाया गया जहां से मंटु को बेहतर इलाज के लिए पावापुरी बेमस्रेफर किया गया है दमपत्ति को मामुली रूप से जख्मी कर पी लेट इवग के जांग में लगी थी जख्मी बुजुर्ग महेश यादव घटना का रोप शराब धंदेबाजों पर लगा रहे है बता जाता है कि शराब बेचने के विरोध पर घटना को अन्जाम दिया गया है बदमासों ने पिटाई कर उनका हाथ तोड़ दिया वहीं ग्रामिनों की माने तो ब्रंभोज के दौरान खाना परोशने में बिबाद हो गया जिसके बाद बदमास फाइरिंग करने लगे उसी दौरान एक गोली से दमपत्ति समेत एक इवबक जख्मी हो गया वहीं इस गटना के बाद पुलीस मामले की जाच में जुट गई है दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले